कभी कर दो आकल भी आफ थिर्ट्च कर अचल लांच भर लांच अचल आँ So we are here out for a lunch और दिखाँ आप को बहुत अच्छा लोकेशन है अगजाए तूप मशस्यानुख तूप लगिया है सच्छाश बउस्या सब्सक्केशनुख लगी है आप बहुत है कर दो है जो और दो है क्या कर बना है तैस्सलिए बाव जी अच्छा लग राए है तो एधर अच्छे हैं है तो हमारा लंच्छ करने के बाद हम बाव जी के साँ जारे एक बडिया सी चीज करने के लिए जो कि मैंने पहले कभी नहीं की वह है भाइया करते हैं लेकिन मैंने नहीं किया कभी कभी ऑपर्चुनिटी भी नहीं मिला तो भाइया के साथ जा रहे हैं आज हम लोग मचली पकड़ने प्रफिशेंग भाइया दाइविंग लॉट अफ एक्यूपमेंट वेरी गुट क्वालिटी तो अभी तो हम जा रहें नीचे बोट पकड़ने और बोट पकड़ने के बाद फिर हम लोग जाएंगे बीच में फिर जाके महां मचली पकड़ेंगे कितना होता है कितना होता भी है ओनली इस कार्बन फाइबर वो तो सर हमने पर्ची कित्ते की सिस्टी रुपीज में हम दो दिन और हम चार फिश पकड़ा सकते हैं एट फिक्स फाइव पांच फिक्स आज चार आज और चार कर देखिए अज लाग अज बाते हैं हम लोग को मिलता है कि नहीं तो अब हम लोग जा रहे हैं बोट लेने के लिए और बोट पकड़ करके फिर हम लोग जाएंगे फिर नीचे तुझे को बनाया गया है मेरे लिए तू अब से पहले सितारों में बस रही थि कहीं तुझे जमी पे बुलाया बाद में चैन आप बोट इसकामिगे और आप बोट आज और रहा है कभी कभी मेरे दिल में आप बोटेंग में बोटेंग आनम लोग मशली डूंड ने के लिए गाहा है झाल है प्लå सपुला भू भी मृलता है सहे का का कि लंड चालरीक अउ हुडाियिज अभी शरीे क्वेयरे इसेर्ण कीर कहा है पूर देभालार की आ फिर्म आ में दीघ्रेण भी मैंड़े वह बाद कर दो आपकिए देखे जो प्रॉट नम्बर पर इंग इस लावन्या फाइनली हमारे जो डद्डू साहब है इलतक गव ऑफिस और हम कल सुबह फिर से फिशिंग करने के लिए इनको फिर से पानी में उतारेंगे और इग्जाक्ली फाइव 15 पर हम उठेंगे कभी कभी मेरे दिल में खयाल आता है अलो फ्रेंट्स बॉर्निंग विलकम तो यह तना ब्लॉग ऑफ मैं हाले मैं वाइव इस दे टू इन बीटिफुल वैली ऑफ इंताल और सुबह मैं और बाओ जी जारें फिशिंग करने के लिए समवाट आराउंड आरे दिल वाइव वाइव प्रेंट्स बॉर्निंग वाइव इस दू इस दू आरे जारे और थोड़ा सा फिशिंग कर एक्सपिरियन शेर किजिए वाइव अब भी इंताल लेक में जाने बाले बोट को मने रात को बॉक कर दिया ता तो मेरी यह फिशिंग रॉड इस दू आर्ली मॉनिंग कि हम जाएं और फिश को अपने आगोश मिले अगर हाथ लग गई तो बहुत अच्छा ब्रेखवास होने वाला हम लेकर करेंगे यहां पर कॉंसी फिश है बाओ जी महा शेर महा शेर मने कि I have never heard about this species but it's really good to know about this कि इसका एवरेज वेट दो किलो से पांच किलो के करीब इस फिश का होता और यहां पर फिशिंग करने पहले आपको लाइसेंस लेना पड़ता है दो दिन का चैसे हम लोग ने लाइसेंस लिया तो यहां पर हमारा बोट वाला बस आई ही गया है आपको दिखाते हैं इसकी कॉपी आपको दिखाएंगे अगरे जैनुएन काम करते हैं कोई यह देखें लाइसेंस की प्रॉपर कॉपी है हमारे पास एनलार्थ करके आप देख लीजेगा मेरी अमानत है यह गयसूओं की घनीचा है मेरी खात यह होट और यह बाहें मेरी अमानत में कभी कभी मेरे दिल में कभी कभी मेरे दिल में खयाल आता है के जैसे बज़ती है शहनाईया सी रहों में सुहाग रात है घूंगट उठा रहा हूं मैं सिमट रही है तुशरमा के अपनी बाहों में कभी कभी मेरे दिल में खयाल आता है कभी कभी तो बाओ जी कुछ बोलिए बस बस नराशा लगी है मेरे तो अए आप जाए नराशा हां क्या कर सकते हैं वह अपका लगा साहब आप अपना अप्लोटिंग नहीं डुपटी मैं सरे लगाना चाभा यहां जाए तो पकड़े तो पकड़े तो यहां को रगाते हैं एगां तो अट्रा में झाल झाल